हेलू फ्रेंज आज में बनाऊंगी 32 साइज ब्राकाट ब्लाउस डायरेक्ट फेब्रिक में काटिंग तो फ्रेंज सूटा से रिकेस्ट है अब आफे तक सेनल में न्यू हैट आप प्लीज सेनल को सब्सक्राइब कर लिजे और साथ में बेल आइकन को जरूर कीजे ताकि मेरी आने वले वीडियो की नॉटिफेकेचन आप तक पॉस्ने के लिए तो यहाँ पर देखिए सब्चे पहले मैंने बेकप्पाट काट कर लोंगी तो इसके लिए हम अगा फेब्रिक को समय तो फूर कर लों Egypt कर लोंगी 10 तो ब्लास का लंबाई देखिए 12 इंच तक रखोंगी और शेलाई के लिए एक्स्त्रा 1 इंच रखोंगी यहां तक 12 इंच है तो हम एक्स्त्रा शेलाई के लिए 1 इंच रखोंगी क्योंकि ओपर के तराब हाफ इंच और निशे के तराब से हाफ इंच आएगा तो total थार्टीन इंच तक राखूंगी तो इसको सिदा करके मिलाने के बाद यहाँ से देखिए हमें छूल डाल लोंगी 5 इंच जहाँ से 5 इंच का निशना दिया है वहाँ से आम हूल लोंगी 5 पोईंच तक आम हूल राखूंगी फिर यहां से भी बराबर मिला लोंगी उसके बड़ हमी लेना है जेस यह 32 साइस है तो हम यहां से राखोंगी 18 और सेला के लिए एक्स्त्रा राखोंगी 2 इंस आपको कितने इंस तक राखने हैं आप अपने हिसाब चे राख लेजिए यहाँ पर देखिए 10 इंस है इसका चेश तो हम कमर में 1 इंस कम करूंगी 9 इंस तक राखोंगी उसके बड़ देखिए इसको हमें गुलाई में सेप मिलाऊंगी आमोल को उसके बड़ लेना है बेक्साइट के नेग्दिव आपको कितने इंस तक राखने हैं आप अपने हिसाब चेश राख लिजे मैं यहाँ से राखोंगी 7 इंस तक और यहाँ से लूंगी 2 इंस और यहाँ से लेना है 2 इंस से दोशूर कम राखोंगी ताब इसको मिलाऊंगी गुलाई में फिर आप इसको काट कर लूंगी इसको काट करने के बाद यहाँ से देखिए बैक साथ के लिए हमें डाट लागाऊंगी 3 इंस का और आपको कितने इस तक उठाना है आप अपने हिसाब से उठा लिजे यहाँ से में 3.5 इंस तक उठाऊंगी और इसको सीधा मिलाऊंगी और यहाँ से 2 फोल में 1.5 का शिलाई करना है और यहाँ से थुरा सा तीशा ताइप का शिलाई करना है तब यहाँ से में फ्रंचेट काट करूंगी तब फ्रंचेट को काट करने के लिए हमें यहाँ से फेब्री को 2 फोल कर लूंगी यह देखिए फिबरी को टूफोल का लिये आप यहाम काता हुआ बेक पाथ को इसका उपर में राखोंगी यह देखिए आम्होल को जीचे के मेरे साइट के तरब से राखोंगी इसको हाम देखिए इस तरह से पिचा लूँगी तब यहां इसी का हिसाब से चोक से निशना लगा लोंगी पहली इसको निशना लगाने के बाद यहाँ से टू इन्स एस्ट्रा जादा लोंगी क्योंकि ब्राकाट ब्लाउस में एक्स्ट्रा तू इन्स फ्रॉंट साइट के तरफ से लेना परता है अगर एक्स्ट्रा तू इंस जादा ने लेने से क्या होता है आपका ब्लाउस फ्रॉन साइट के तरफ से शूटा हो जाएगा उसके बाद देखिए यहाँ से दू शूट ने तो तीन शूट जैसा शूल्डार से हमें डाउन करना है इस तरह से फिर हम फ्रोनेक लोंगी यहाँ से लेना है टूटेल सेवेन इंस का नेक राखोंगी और इसको मिलाऊंगी इस तरह से ताभी देखिए यहाँ से हमें 5.5 इंस पर यहाँ पर एक निशाना लगाऊंगी इस तरह से 5.5 इंस से हमें टाक्स के लिए मेजरमेन लोंगी और यहाँ से इस तरह से भी बस पोईन ले सकती है और जहाँ से 5.5 इंस लिया है वहाँ से भी ले सकती है ताभी देखिए 5.5 इंस से यहाँ का बस पोईन लगाऊंगी 5.5 इंस ता ताभी देखिए हमें यहाँ से नेक दिब लोगी 3 इंस ता फिर हम यहाँ पर फ्रन नेक को सेब मिला दूँगी आप अपनी पसंद के हिस्टाब से यहाँ पर सेब लगाना है उसके बाद हमी लेना है कात्री का मैजे में यहाँ पर देखिए यह 32 साइज है तो हम 32 को टेङचे दिवाइड करूँगी यहाँ पर हमें 3.2 इंस दबल रखोंगी और सेलाइ के लिए सत्तरा 1 इंस और यहाँ पर देखिए 4.5 इंस तक खुना झाए और यह देखिए बिल्क उसके बद यहां से देखिए वानिस तक हमें उपर के तरफ से उठाओंगे अगर आपको कात्रू के शेप ज़्यादा चाहिए तो आप यहां पर वानिस से ज़्यादा रख सकती है और यहां से भी वानिस तो देखिए जहां से हाप किया है वहां से मिलाना है इसको कात्ने के करकाड कर लोंगे को तो उसके बाद देखिए नहीं क्षेप से ओर एक ओ प्यूजा लागाना यह में हाल मुझा यहां से peoples इसमीर्ड है यहाप इसके शेप नहीं मिलाने से क्या होता है यहाप पर फेब्रिक ज्यादा हो जाता है तो उसके बाद देखिए हमें इस तरह से मिलाने के बाद और यहाँ से और एक पॉयन लोंगी और यह देखिए यह तू इन से दूछू ज्यादा मिलता है ताब देखिए इसको हम यह से इस तरह से सैज़ मिलाओंगे इसको फूर ऐब इस लगना पड़ता है आपतो इसको आइदिया पर यहां पर सैज़ मिलाना कि तो देखिए है उसके बाद हम यहां से लेना है यहां जहें 5.5 इंज तक लूँगी हमें एक्सिर हाफ श्यादा लिया है बात में ज़्यादा फेवरी उखने से हम इसको काट कर लोगी तो इसको देखे थोड़ा तीसा ताइप से हम यहापन मिलाओंगी उसके बाद देखे यहाँ से कातुरी का और एक पाट लोगी इसको मैं 4 इंच तक रखोंगी यहाँ से यहाँ तक हमें 4 इंच लिया है तो आप यहाँ से देखे हाफ इंच दाउन करूंगी और यहाँ से 1.5 इंच तक दाउन करूंगी फिर जहाँ से हाँ किया है वहाँ से हम मिला लोगी ताभी देखे यहाँ से हम 3.5 इंच तक रखोंगी और यहाँ से 2.5 इंच तक राखूंगी तो इसको यह से मिलाना है तब देखिए यहाँ से भी हमें इस तरह से मिलाना है फिर देखिए इस पोईंट को हमें त्रीशा मिला दूंगी तब हमें इसको काट कर लूंगी झालते हैं तक राखूंगी उसके में देखिए हम यहां से यूपटी काट कर लूँगी मैं यहां पर आज यहां से काट कर लूँगी इसको थुरा बरा साइस रखते हुए मैंने हर यूपटी का काटिंग में इसके मेजमेन बताया है आप वहां से भी देख सकती है तो यहां पर देखिए मैंने यहां पर कर लोँगे हैं इसकल लिए हम में फेबर को टुटल for full कर दिया है तो आज हम इस इसको दिखिए यहां से हम स्लिप काद करओंगे कि यहां से फाइप इंच आखूंगे सी लिप का तुटवीफेत लेंड यहां से तक लिया और यहां से टुई इंच तक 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 अब इसको एस से मिलाना है यहां से भी फ़िट मैंडि फाइपultा कि इसको इसार ler यह देखे पूरा काटिंग कम्प्ली थे और यह बेक साइड थे तो आभी दिखाती हो फ्रोंचाइक किस तरी किसे काट किया है 32 साइस ब्राकर ब्लाउस तो यह देखे इसमें टूफूल है तो हमें एक फूल ही यहाँ पर पिशाओंगी तो इसका स्टिशिंग मैं आगला वीदीओ में करका दिखाओंगी तो फ्रेंस वीदियो परशनें से वीजियो को लाएक और शियर जरोर कीजए आओभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कया तो प्लीज सब्सक्राइब करेज़े और साथ में ब्याला इकन को ज़रोर किलिक कीज तो फिस्टे मुला काट हुगा नेक्स वीडियो के साथ आगला वीडियो में